CSIR NET JUNE 2024 का जो क्वेश्चन पेपर है उसका part c का क्वेश्चन देख रहे हैं। पार्शियल डिफरेंशियल इक्वेशन से क्वेश्चन लिया गया। क्वेश्चन कहता है x one equals to x one t and x two equals to x two t is the solution of the initial value problem. Initial value problem हमें यहाँ से ये गिवन है, इसके सॉल्यूशन दिया, साथ ही कंडीशन दी है एक्स वन की वैल्यू जीरो पर है हमारे पास एक और एक्स टू की वैल्यू जीरो पर है जीरो, साथ ही आर हमें गिवन है यहाँ से x one square t plus x two square t का square root. Then which of the following statement are true, हमें बतानी कौन से स्टेटमेंट ट्रू होंगे। तो सबसे पहले जैसे अगर हम यहाँ से देखें ई की पावर माइनस टी, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं दोनों इक्वेशन में, तो जैसे ही दोनों इक्वेशन में इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं d one d of x one t and d of x two upon d t, मतलब एक्स वन और एक्स टू का टी के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंसिएशन हमारे पास ये बनेगा। साथ ही अगर आर की वैल्यू देखें square root of x one square plus x two square given है, तो इसको दोनों साइड हम होल स्क्वायर कर दें, वैल्यू आ जाएगी r square equals to x one square plus x two square. तो दोनों साइड अगर अवकलन करें टी के सापेक्ष तो ये वैल्यू क्या आएगी r d r upon d t, और साथ ही आएगा एक्स, पहले का अवकलन करेंगे x one d x one upon d t, साथ ही हमारे पास एक्स टू, एक्स टू का अवकलन डी टी के सापेक्ष दो भी आएगा ना इनमें साथ में, तो दोनों साइड दो दो आ रहा है तो दो क्रॉस आउट हो गया, कैंसिल आउट हो गया। सिंप्लीफाई करने पर हमारे पास ये वैल्यू आ गई है। तो अब अगर इसमें हम वैल्यू रिप्लेस कर दें, एक्स वन की जगह तो एक्स वन पड़ा रह देते हैं, एक्स वन का टी के सापेक्ष अवकलन हमारे पास यहाँ से ये रहा, इस दोनों में अगर हम यहाँ से देखें ई की पावर टी कॉमन हम ले लेते हैं, साथ ही पहले को हमने एक्स वन से मल्टीप्लाई करना है, दूसरे को हमने एक्स टू से मल्टीप्लाई करना है। सिंप्लीफाई करेंगे तो माइनस एक्स वन का square plus x one x two, same इसमें एक्स टू से मल्टीप्लाई करें minus x one x two minus x two का होल स्क्वायर, ये दोनों वैल्यू आपस में कैंसिल आउट होगी, माइनस इसमें कॉमन आ गया, ये वैल्यू बन गई हमारे पास। तो r d r upon d t equals to ये वैल्यू आ रही है आर स्क्वायर, तो एक्सपोनेंशियल टी आर स्क्वायर आ गया। अब दोनों साइड are से आर कैंसिल आउट हो गया, तो वैल्यू बन गई हमारे पास यहाँ से, ये दोनों साइड इंटीग्रेशन कर देते हैं, डी आर बट्टे आर का इंटीग्रेशन होगा हमारे पास लॉग are, और यहाँ से आएगी minus exponential t plus integration constant c. अब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो हमें यहाँ से क्या गिवन है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें यहाँ से गिवन है जैसा कि इसमें यहाँ से टी की वैल्यू जब ज़ीरो होगी, तो जब टी की वैल्यू ज़ीरो होगी तो ये आर ज़ीरो में चेंज हो जाएगा, एक्स वन की वैल्यू ज़ीरो होगी तो इस पर एक्स वन ज़ीरो पर मान है एक, तो एक का स्क्वायर एक ही बनेगा, और यहाँ से वैल्यू है हमारे पास ज़ीरो, तो एक का स्क्वायर प्लस ज़ीरो यानी ओवरऑल एक आएगा, तो आर की वैल्यू ज़ीरो पर हमारे पास एक आ रही है, तो टी बराबर ज़ीरो पर आर ज़ीरो बराबर एक, ये हम यहाँ से लिख रहे हैं। तो अब अगर इसमें वैल्यू रिप्लेस कर दें, जब भी टी का मान ज़ीरो होगा आर की वैल्यू सी एक होगी हमारे पास, तो टी बराबर ज़ीरो पर ये वैल्यू हमारे पास टी बराबर ज़ीरो पर एक आ गई है, क्योंकि ई की पावर ज़ीरो यानी एक, तो माइनस एक आ गया, प्लस इंटीग्रेशन कांस्टेंट सी आ गया, और लॉग आर यानी लॉग एक की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास ज़ीरो। सिंप्लीफाई करेंगे सी का मान एक आ गया। जैसे ही हमारे पास यहाँ से सी का मान एक आता है, सी का मान एक हम इसमें रिप्लेस कर देंगे, तो जैसे ही सी बराबर एक इसमें रिप्लेस करते हैं इक्वेशन बन जाएगी हमारे पास ये। अब आर टी एंटी लॉग ले लेते हैं तो ई की पावर वन माइनस ई की पावर टी आ गया हमारे पास। तो अगर टी इनफाइनाइट पे जाएगा, जैसे ही टी हमारे पास इनफाइनाइट पे जाता है, ये वैल्यू हमारे पास इनफाइनाइट पे जाएगी तो ई की पावर माइनस इनफाइनाइट आएगा, माइनस इनफाइनाइट यानी आर की वैल्यू हमारे पास जीरो की ओर जाएगी। यहाँ पर यहाँ से हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं। ये कंक्लूजन निकालते हैं हमारा फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। रिस्पेक्टिवली अगर हम सेकंड ऑप्शन के लिए देखें तो हमें लॉग टू पर वैल्यू चाहिए। तो अब अगर हम यहाँ से इस सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन है हमारे पास यहाँ से ये, इसमें अगर हम यहाँ से टी की जगह लॉग टू रखते हैं तो ई की पावर लॉग टू यानी टू आएगा। वन माइनस टू हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से ये टू बन जाएगा, वन माइनस टू की वैल्यू माइनस वन, तो ई की पावर माइनस वन आएगा। यहाँ से सेकंड ऑप्शन करेक्ट आ गया, फर्स्ट और सेकंड करेक्ट हो गया। सेकंड करेक्ट होने से रेस्पेक्टिवली थर्ड डिस्कार्ड हो गया। अब हमने आर एक्सपोनेंशियल टी की वैल्यू निकालनी है, तो आर एक्सपोनेंशियल टी की वैल्यू हम इससे निकाल सकते हैं। इसमें हमने इसको एक्सपोनेंशियल टी से मल्टीप्लाई करना है दोनों साइड इस इक्वेशन को। तो जैसे एक्सपोनेंशियल टी से मल्टीप्लाई करते हैं आर एच एस हमारे पास ये बन जाएगा। अब हम कह रहे हैं टी की वैल्यू इनफाइनाइट पे जाएगी, जैसे टी की वैल्यू इनफाइनाइट पे जाएगी फिर से माइनस इनफाइनाइट आएगा, ओवरऑल वैल्यू जीरो पे जाएगी, तो फोर्थ ऑप्शन भी करेक्ट आएगा। अब अगर हम यहाँ से कंपेयर करें हमारे पास कौन कौन से ऑप्शन करेक्ट हो गए, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट आ गया, सेकंड ऑप्शन करेक्ट आ गया और फोर्थ ऑप्शन करेक्ट आ गया, थर्ड ऑप्शन डिस्कार्ड हो जाएगा। Thank you.